सबसे पहले बात करेंगे यूपी को मिलने जा रहे है एशिया के चौथे सबसे बड़े हवाई अड़े नौईडा इंटरनाशनल एरपोर्ट की सौगात की फिर आपको जेवर में पीम मोदी के जैगोश की मिनट टू मिनट रिपोर्ट के साथ एरपोर्ट के रनवे से कौन भरेगा सियासी उडान सब कुछ दिखाएंगे तो नौईडा इंटरनाशनल एरपोर्ट से जुड़ी खबरों के लिए देखते हैं टॉप नाइन यूपी का जेवर प्रधान मिंतरी मोदी आज दुपहरे एक बज़े अपने ट्रीम प्रोजेक्ट नौईडा इंटरनाशनल एरपोर्ट के शुलान नियास करेंगे इश्या के चौथे सबसे बड़े एरपोर्ट के भूमी पूजन और शुलान नियास कुले कर उत्साहित प्यम मोदी ने ट्वीट किया कि पच्ची समवंबर भारत और उत्तरप्रदेश के बुनियादी धाचे के निर्माण में एक प्रमुख दिन है तो फहरे एक बजे नॉइडा इंटरनाशनल एरपोर्ट का शुलान नियास किया जाएगा इस परियोजना से वानेज ये कनेक्टिविटी और परेटन को काफी ज्यादा बढ़ावा मिलेगा नॉइडा इंटरनाशनल एरपोर्ट के भूमी बुजन में शामल होने के लिए प्रधान मंत्री मोदी सुभे 11 बचकर 20 मिनट पर दिल्ली से हलिकॉप्टर में बैट कर जेवर रवाना होंगे जबकि 11 बचकर 50 मिनट पर जेवर हलिपैट पर उतरने के बास सीधे कारिकरम इस थल पर पहुँचेंगे जहाँ सीम योगी और बीजेपी नेताओं के साथ भारी जन सला प्यम मोदी का स्वागत करेगा शिलन्यास कारिकरम के बाद प्यम मोदी जन सभा को संबोधित भी खरेंगे और फिर सवा एक बजे के करीब दिल्ली वापस लोटेंगे प्यम मोदी के आगमन को देखते हुए जेवर को हाई सिक्योरिटी जोन में तब्दील कर सुरक्षा की ऐसी कड़ी विवस्था की गई है कि परिंदा भी पर नहीं मार पाएगा प्यम मोदी की सुरक्षा में एसपी स्टर के बारा अधिकारी, बारा एसपी, 23 जी एसपी, 63 निरीकशकों के साथ गौतम बुधनगर के 9 थाना प्रभारी तैनात रहेंगे जेवर के चप्पे चप्पे पर करी 5,000 पुलिस कर्मियों को भी तैनात किया गया है ट्राफिक पुलिस ने प्यम के दोरे को देखते हुए यातायात और पार्किंग को लेकर भी एडवाईजरी जारी की है नौईडा इंटरनाशनल एयरपोर्ट के शिलन्यास होने के साथ ही उत्तरप्रदेश देश का सबसे अधिक अंतरराष्ट्य हवाई अड़े वाला प्रदेश बन जाएगा उत्तरप्रदेश में फिलाल आठ हवाई अड़े से विमानों की आवाजही जारी है हाल ही में पियम मूदी ने यूपी को कुशिनगर अंतरराष्ट्य एयरपोर्ट की सौगात दी थी नौइडा इंटरनियास से पहले ही यूपी में तेरा हवाई अड़ों की साथ साथ हवाई पटियों की निर्माल का काम जोर शोर से चल रहा है पियो मूदी की ड्रीम प्रोजेक्ट नॉइडा इंटरनाशनल एरपोर्ट को लेकर यूपी के सीम योग ईश्वल अन्यास कारक्रम की पूरी तैयारियों पर खुद नजर रखे हुए हैं नॉइडा इंटरनाशनल एरपोर्ट का निर्माड जूरिक एरपोर्ट इंटरनाशनल एज़ी करेगी एरपोर्ट का विकास दो स्टेज में होगा पहले चरण के विकास के लिए करीब 3,300 एकड भूमी का अधी ग्रहन किया गया है जेवर में बन रहे नॉइडा इंटरनाशनल एरपोर्ट का पहला फेस 3 साल बाद 2024 पे पूरा हो जाएगा हलाकि 2024 में होने वाले लोग सबाचनाओ को देखते हुए 2022 से 23 से ही इस एरपोर्ट से हवाई सेवाओ को शुरू करने का सरकार ने लक्षताई किया है पूरी तरहे से तैयार होने के बाद ये देश के सबसे बड़े दिल्ली के इंद्रागांधी इंटरनाशनल एरपोर्ट को बीछे छोड़ कर एशिया का चौथा सबसे बड़ा एरपोर्ट बन जाएगा नॉड़ा इंटरनेशनल एरपोर्ट को देश के तीन एक्स्प्रेस वे से जोड़ा जाएगा एरपोर्ट से आईजी आई और गेटर नॉड़ा तक मेट्रो चलेगी एरपोर्ट को हाई स्पीड रेल लाइन और बॉड टेक्सी चे जोड़ने के साथ ही दिल्ली वारा नसी बुलेट ट्रेन कोरिडोर का एक स्टेशन भी एरपोर्ट की टर्मिनल बिल्डिंग में बनाय जाएगा नॉड़ा इंटरनेशनल एरपोर्ट का विकास दो स्टेश में होगा पहले चरण में 30,000 करोड रुपई की लागा से एरपोर्ट पर दो रनवे बनाय जाएगे एरपोर्ट पर दो रनवे बन जाने से दिल्ली एरपोर्ट पर दबाव कम होगा और सालाना करीब एक करोड हवाई यात्री उडान भर सकेंगे दूसरा चरण पूरा होने के बाद एरपोर्ट पर रनवे की संख्या बढ़कर पांच हो जाएगी एरपोर्ट चुरू होते ही दिल्ली देश का पहला ऐसा शेहर बन जाएगा जिसके 70 किलोमीटर के डाइरे में 3 एरपोर्ट होंगे यूपी चनाव से पहले कुशिनगर एरपोर्ट की सौगात देकर और अब नॉइडर इंटरनेशनल एरपोर्ट का शिला नियास करके योगी सरकार ने यूपी की जनता के सामने विकास का ऐसा रोड मैप तयार किया है जिसके सहारे बीजेपी को यूपी की गद्डी दुबारा हसल करने में मदद मिल सकती है किंद्री उड़ेयन मंतरी जोते रादर से सिंध्या की माने तो इस प्रजट के जरिये दो बिलियन डॉलर का निवेश आ चुका है और आसपास के क्षेतरों में साथ हजार करोड के निवेश का अनुमान है